नमस्कार, राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए संचालित हिंदी की 500 प्रश्नों की इस बृहद श्रृंखला में मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज की कक्षा। आज से पहले हम लोग आठ कक्षाओं में चर्चा कर चुके हैं कई संभावित प्रश्नों की। ये हम लोगों की नवी कक्षा होगी और जैसा कि हम लोग पहले भी बात करते थे तो अति संभावित प्रश्नों को तो हम देखते ही हैं, जिन प्रश्नों की संभावना अधिक होती है या ऐसे प्रश्न अति संभावित प्रश्न की श्रेणी में आते हैं जिन जिस श्रेणी के प्रश्न या जिस कोटि के या जिस प्रकार के प्रश्नों को पूर्व में पूछा गया है। दूसरी चीज हम लोग प्रयास करेंगे कि प्रश्नों की संपूर्ण व्याख्या, यानी संपूर्ण व्याख्या का अर्थ यह हुआ कि प्रश्न के उत्तर को या प्रश्न की प्रकृति को संपूर्णता में समझने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की कक्षा।
क्या आप राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए तैयारी कर रहे हैं? तो जुड़िए हमारे 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। इस क्रैश कोर्स का उद्देश्य छात्रों को घर बैठे राजस्व लेखपाल परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करवाना है। वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और टेस्ट सीरीज के माध्यम से लेखपाल के पूरे पाठ्यक्रम को पढ़ाना और अभ्यास कराना ही हमारा लक्ष्य है, जिसमें आपको मिलेंगे राजस्व लेखपाल के संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करने के लिए अनुभवी शिक्षकों द्वारा वीडियो लेक्चर्स। साथ ही मिलेगा वीडियो लेक्चर्स में पढ़ाए गए टॉपिक्स का टॉपिक वाइज नोट्स पीडीएफ में। वीडियो लेक्चर्स ज्वाइन करने वाले छात्रों को फ्री टेस्ट सीरीज, जिसमें कि 10 ऑनलाइन टेस्ट और उनकी व्याख्यात्मक हल वाली पीडीएफ होगी, दी जाएगी। ध्यान दें, यह टेस्ट सीरीज परीक्षा से एक से डेढ़ माह पूर्व शुरू होगी। 10 मई से ऑनलाइन वीडियो क्लासेस स्टार्ट होंगी तथा शुरुआती दिनों में आपको दो वीडियो क्लासेस दी जाएंगी, जिसकी संख्या धीरे-धीरे बढ़ाई जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में किसी भी एक विषय के टॉपिक के पूरा होते ही उस टॉपिक की पीडीएफ रिवीजन करने के लिए दी जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में आपके प्रश्नों एवं डाउट्स का निराकरण संबंधित शिक्षक द्वारा एक ही वीडियो में अलग से वीडियो बनाकर किया जाएगा। जिन आशंकाओं का निवारण व्यक्तिगत रूप से किया जा सकता है, उनके लिए व्यक्तिगत मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। सभी वीडियो लेक्चर्स पहले से ही रिकॉर्डेड होंगे तथा लाइव क्लास नहीं होगी, जिससे छात्र अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय वीडियो लेक्चर्स को देख सकेंगे। वीडियो लेक्चर्स एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से आपको दिए जाएंगे तथा वीडियो को ऐप में ही डाउनलोड कर कितनी भी बार देखने की सुविधा मिलेगी। करंट अफेयर से संबंधित वीडियो परीक्षा की निर्धारित तिथि से 20 दिन पहले दिए जाएंगे। यदि परीक्षा के पाठ्यक्रम में कोई बदलाव आता है तो हम उस बदलाव के अनुसार कोर्स को भी अपडेट करेंगे। ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी भी है। तो जुड़िए हमारे राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। अधिक जानकारी के लिए nine five zero six seven four two five four six पर लेखपाल लिखकर व्हाट्सएप करें या कॉल करें।
प्रश्न संख्या 200 के बाद हम लोग देखते हैं प्रश्न संख्या 201, और 201 में हमारा प्रश्न क्या है कि इसमें विलोम शब्द पूछ रहा है। एकत्र शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? एकत्र का अर्थ जो हम समझ रहे हैं कि यह इकट्ठा होता है एकत्र। अब इसका जो विलोम शब्द होगा वो विकीर्ण होगा। विलोम शब्दों में एक सावधानी हमें यह भी रखने की जरूरत होती है कि प्रश्न जिस परिवार का, परिवार का मतलब यदि तत्सम है तो तत्सम से ही हमको विलोम ढूंढना होगा, विलोम का अर्थ विपरीत, और यदि तद्भव से है तो तद्भव से ही हमको विलोम शब्द भी ढूंढने की आवश्यकता होती है। इसके साथ कुछ अन्य विलोम शब्दों को भी हम लोग देख लेंगे, जैसे तीव्र का मंद, तिमिर का आलोक, खुला का बंद, खिला का मुरझाया, खास का आम। ऐसे ही कुछ अन्य विलोम शब्द हैं, तीक्ष्ण का कुंद, खुश का नाखुश, खींचना का रीझना, खिलना का मुरझाना। तो इसके साथ ही अब आगे हम लोग बढ़ेंगे। साहित्य मूलतः भाषा के माध्यम द्वारा, अब यहाँ पर डैश डैश दे दिया है, ये रिक्त स्थान है भाषा के माध्यम। अब रिक्त स्थान में यहाँ से इन चार आप सब विकल्पों में से हमें चुन करके भरना है कि भाषा के माध्यम से ये किसकी अभिव्यक्ति है। तो अब यहाँ पर हम लोग बात करें तो साहित्य जब हम पढ़ते हैं तो साहित्य मूलतः क्या है, यह जीवन प्रवाह है। तो अब यदि इसकी बात की जाए तो यहाँ पर सही उत्तर होगा साहित्य मूलतः भाषा के माध्यम के द्वारा जीवन की अभिव्यक्ति होती है। जीवन के कई गुण इसमें, जीवन की कई धाराएं, कई प्रवाह इस साहित्य में समाहित होते हैं। तो हमारा उत्तर क्या होगा, उत्तर ए सही होगा। और प्रश्न संख्या 203, फूल का तत्सम क्या है? फूल का तत्सम क्या है? पुहुप, प्रसून, सुमन या पुष्प। तो पुष्प जो है फूल का तत्सम रूप है, और ये बाकी जो शब्द हैं ये पर्यायवाची हैं, किसके? फूल के। तो अब यहाँ पर कुछ अन्य तद्भव तत्सम को हम लोग देख लेंगे। सकना का तत्सम क्या हो जाएगा? शक्यते हो जाएगा। सन्यासी का सन्यासी हो जाएगा। शीशम का सिंसपा, शक्कर का शर्करा। ऐसे ही संसारिक, सांसारिक, संभल, सफल। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। इन चीज़ों को देखिए, बड़ी चीज़ यह है कि प्रश्न जैसे ही यहाँ से पूछे जा रहे हैं, ये आत्ममूल्यांकन का विषय है, और यह जो कक्षा आपके सहयोग के लिए चलाई जा रही है, इसका मूल उद्देश्य यही है कि आप अपने आत्म का, अपना स्वयं का मूल्यांकन करें। यह स्वमूल्यांकन की कक्षा है। स्वमूल्यांकन के द्वारा आप यह जानने का प्रयत्न करेंगे कि आप इस दौड़ में कहाँ हैं। यह कक्षा पूर्ण रूपेण आपके लिए और आपके ही द्वारा संचालित है, और कमेंट करके आप हमको बताएंगे कि आपने कितना सही किया। 25 प्रश्नों का एक क्लास होता है, इस 25 प्रश्नों में आपके कितने उत्तर सही हुए हैं, उसी आधार पर आपकी तैयारी की जाएगी, आपकी तैयारी कराई जाएगी। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे।
कि निम्नलिखित में देशज कौन सा है। देशज शब्द की हम लोग बात करें तो उत्पत्ति के आधार पर जब हम बात करते हैं तो उत्पत्ति के आधार पर तत्सम, तद्भव और इसी के साथ साथ देशज, विदेशज और एक श्रेणी और आती है देशज विदेशज के अलावा एक श्रेणी है संकर। संकर श्रेणी को भी हम लोग समझते हैं। उत्पत्ति के आधार पर मूलतः चार भेद ही हम पढ़ते हैं, लेकिन ये पांचवें भेद को भी हमें समझने की जरूरत होती है। जैसे छायादार, छायादार को किस में रखेंगे? ये संकर शब्द ही है ना। टिकट घर, ये क्या है? संकर शब्द ही है। तो इसी तरीके से अब यहाँ पर पूछ रहा है देशज शब्द, तो यहाँ देशज को हम लोग जान लें कि जिसका, जिस शब्द का प्रयोग या जो शब्द देसी भाषा से उठ करके हिंदी भाषा में प्रयुक्त होता है या उसका प्रयोग होता है या लिया गया है, उसे हम देशज शब्द कहते हैं। तो इसमें देशज शब्द क्या होगा? सही उत्तर सी होगा। आगे हम लोग देखेंगे कि देशज शब्द के कुछ और उदाहरण हैं, जैसे खुरपी, हंसिया, पिल्ला, छाता, जूता, कुल्हाड़ी, तेंदुआ, चिड़िया, डब, डोंगा, डिबिया, लोटा, बियावान, ये देशज शब्द के कुछ उदाहरण हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। कबीरदास जी भक्ति काल की किस धारा के कवि थे? भक्ति काल की जब हम लोग बात करते हैं तो इसमें भक्ति काल में कई धाराएं हम लोग सगुण निर्गुण की भी बात करते हैं, उसमें भी प्रेमाश्रयी और आ, संत काव्य धारा, सूफी काव्य धारा और ये ज्ञानाश्रयी शाखा की बात करते हैं। तो यहाँ पर सीधा सीधा प्रश्न यह है कि कबीरदास जी भक्ति काल की किस धारा से, किस धारा के कवि थे या किस धारा से संबंधित थे? तो कबीरदास जी सबसे पहले तो ये किसके उपासक थे? ये निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे और इसमें भी ये संत काव्य धारा के प्रवर्तक थे या संत काव्य धारा से इनका संबंध था। जबकि प्रेम काव्य धारा के जो कवि थे वो जायसी थे, राम रामाश्रयी शाखा राम की भक्ति के जो कवि थे वो तुलसीदास जी थे और कृष्ण काव्य धारा के जो कवि थे वो रसखान, नरोत्तम दास और सूरदास थे। अब यहाँ बात कर लेते हैं हम लोग थोड़ा सगुन काव्य धारा की। सगुन काव्य धारा की दो शाखाएं थी, कृष्णाश्रयी और रामाश्रयी, कृष्ण भक्ति शाखा और राम भक्ति शाखा। तो यहाँ पर कृष्ण भक्ति काव्य के जो प्रतिनिधि कवि माने गए वो सूरदास जी थे और राम भक्ति शाखा के जो प्रतिनिधि कवि थे वो बाबा तुलसीदास जी थे। आगे हम लोग बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 206, हिंदी शब्दकोश में छ का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? अब देखिए यहाँ वर्ण क्रम को जब रखने की बात आती है तो अभी तक जो हम लोग पढ़ते हैं व्याकरण में, वो व्याकरण में जो हम लोग पढ़ते हैं उसमें यह होता है कि उच्चारण स्थान के आधार पर, तो उच्चारण स्थान के आधार पर क्रम का वर्गीकरण किया गया है वर्णों का। और होता क्या कि पहले कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ, इस तरीके से वर्गों का व्यंजन किया गया है। अब इसी आधार पर हम देखें तो तालु के अंतर्गत, कंठ के अंतर्गत सबसे पहला जो वर्ण आता है कंठ में क आता है, यही आएगा। इसमें हलंत हम लोग लगा लेते हैं और इसी में यदि अ जोड़ दें तो हमारा क्या आएगा? क। अब बात आती है कि छ वर्ण, ये ज्ञ तो आगे चला जाएगा, ये ज्ञ किससे समझ, ज्ञ पर हम लोग चर्चा करेंगे, त्र पर भी चर्चा करेंगे और छ पर भी चर्चा करेंगे। क के बाद दूसरा वर्ण है बी का छ, तो छ च के बाद आता है, यानी कि कंठ के बाद तालु की हम लोग बात करते हैं। कंठ के बाद हम लोग किसकी बात करते हैं? तालु की बात करते हैं। तो च के बाद छ आता है, लेकिन यदि हम छ की बात करें, क्षत्रिय छ की बात करें, तो क्षत्रिय छ की जो बनावट है, क्षत्रिय छ का जब हम वर्ण विन्यास करते हैं तो इसमें क और श का मिश्रण होता है। ये क और श के संयोग से छ बनता है। इसका मतलब यह है कि छ जब भी आएगा तो क के बाद आएगा, छ जब भी आएगा तो किसके बाद आएगा? क के बाद आएगा। तो डॉक्टर हरदेव बाहरी ने छ को क्या कहा है कि चूंकि कंठ से उत्पन्न उत्पन्न पहला वर्ण क होता है और क से ही क का ही एक रूप है, यानी क में श के मिलने से छ बनता है और छ का प्रतिनिधित्व कौन करता है? क करता है। अतः क का जो पूर्ववर्ती वर्ण होगा वो क होगा। छ का पूर्ववर्ती वर्ण क्या होगा? क होगा। इसी तरीके से यदि ज्ञ के पूर्ववर्ती वर्ण की हम लोग बात करें कि ज्ञ का पूर्ववर्ती वर्ण क्या होगा या ज्ञ किसके बाद आएगा, तो ज्ञ का जो फॉर्मेशन है, ज्ञ की जो बनावट है वो ज के साथ न के जुड़ने से ज्ञ की बनावट है। तो ज्ञ किसके बाद आएगा? ज के बाद, या ज्ञ से पूर्व कौन सा वर्ण होगा? ज होगा। इसी तरीके से यदि हम त्र की बात करें तो ये त के साथ र से जुड़ा हुआ है, तो क्या हो जाएगा? हरदेव बाहरी ने इसको छ को बताया है कि ये क क के पश्चात छ वर्ण आता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। हिंदी वर्ण में माला में उष्म व्यंजन कौन से हैं? बड़ा आसान क्वेश्चन और मुझे लगता है कि आपको इसके बारे में जानकारी भी होगी। अब इसकी हम लोग व्याख्या कर लें। इतना समय आपके पास रहता है कि आप जो है प्रश्न को देख करके उत्तर आप हमें दे दें, तब तक हम लोग व्याख्या की तरफ बढ़ते हैं। व्याख्या देख लेते हैं। इसकी व्याख्या क्या है कि श, स और ह जो है उष्म व्यंजन है, लेकिन इस उष्म व्यंजन में इनका उच्चारण स्थान क्या है, ये घोष है कि अघोष है, इस पर भी हम लोग थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। जैसे तालव्य श की बात आती है तो इसको हम लोग तालव्य श बोलते हैं, यानी कि इसका जो उच्चारण स्थान है वो किससे है? तालु से है, और ये अघोष वर्ण है। स, जैसा कि इसको हम लोग मूर्धन्य स बोलते हैं तो इसका उच्चारण स्थान किससे होगा? मूर्धन्य से होगा, ये भी अघोष है।
स इसका उच्चारण वर्त से होता है या इसको दंतमूल कहते हैं, दंत स भी बोलते हैं, तो इसका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? दंतमूल हो जाएगा। ये भी अघोष है, लेकिन ह जो है ये स्वघोष होता है और इसका उच्चारण स्थान क्या होगा? स्वर यंत्र होगा। ये स्वर यंत्रियों में झनकृत करते हुए ये बाहर आता है, इसलिए इसका उच्चारण स्थान स्वर यंत्र ही हम लोग कहेंगे और इसको हम लोग जानेंगे सघोष के रूप में। आगे हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न संख्या दो सौ आठ, निम्न में से कौन सा अउपसर्ग से बना हुआ है? तो यहाँ इसको हम अलग करते हैं, अतिचार होता है ये अप से, यहाँ इसको अलग करते हैं तो अप और वाद होता है। यहाँ अधि की बात आती है, लेकिन यहाँ जब नाथ को अलग हम करते हैं तो ये अनाथ होता है। तो इसका मतलब यह है कि उत्तर हमारा डी सही है, लेकिन इसी के साथ साथ हमें कुछ और उपसर्गों की भी जानकारी होनी चाहिए और उन उपसर्गों का प्रयोग किन अर्थों में होता है हमें यह भी जानना चाहिए। तो अउपसर्ग का जो प्रयोग होता है वो रहित और निषेध के अर्थों में होता है और इससे बने हुए शब्द इस तर, इस प्रकार हैं। अधि उपसर्ग का जो प्रयोग होता है वो श्रेष्ठ के रूप में, प्रधान के रूप में, ऊपर या सामीप्य के रूप में अधि उपसर्ग का प्रयोग हम लोग करते हैं और इससे जो शब्द बनते हैं वो इस तरीके से इन शब्दों का निर्माण किया जाता है या इस, इस उपसर्ग से बने हुए शब्दों के उदाहरण इस प्रकार हैं। ऐसे ही आगे हम लोग बढ़ते हैं, उप अप उपसर्ग की बात हम लोग कर लें तो अप उपसर्ग का जो प्रयोग होता है वो किस किन अर्थों में होता है? तो बुरा के अर्थ में, अभाव, विपरीत की बात हो जाए या हीनता या छोटा करने की बात हो जाए तो अप उपसर्ग का हम लोग प्रयोग करते हैं और इससे बने हुए शब्द इस प्रकार है। अति उपसर्ग का जो प्रयोग हम लोग करते हैं वो अधिक, परे और ऊपर या उस पार के अर्थों में अधिक का प्रयोग हम लोग करते हैं और इससे जो शब्द बने हुए हैं वो शब्द इस प्रकार है। ठीक, व्यापक रूप से प्रत्यय और उपसर्ग की कक्षा पेड क्लासेज में ली गई है और आपको समझना है तो आप चैनल पर संपर्क कर सकते हैं, जो नंबर दिया गया है आप उस पर बात कर सकते हैं। व्यापक रूप से बहुत विस्तार से हम लोग उस पर चर्चा किए हुए हैं और आपके लिए काफ़ी लाभदायक भी है और उसमें जो उदाहरण की संख्या है वो पर्याप्त है। पर्याप्त मतलब पर्याप्त है। अब हम लोग बात कर ले छायादार शब्द किस किसका उदाहरण है, तत्सम का, विदेशज का, देशज का या संकर का। तो यहाँ हम लोग देखते हैं कि ये छाया तो हिंदी का है, लेकिन दार किसका है? अब जब तक ये हम नहीं समझेंगे क्या दार शब्द हिंदी का है, इसका मतलब यह है कि ये दो अलग अलग भाषाओं के शब्द हैं और जैसे ही दो अलग अलग भाषाओं के शब्द मिश्रित होते हैं उनको हम लोग संकर शब्द में लिखते हैं। अतः हमारा उत्तर संकर शब्द होगा। लेकिन इसके साथ साथ हम कुछ और शब्दों को भी जान लें।
तो यहाँ हम देखते हैं कि दार शब्द फारसी से है और छाया हिंदी से है, तो ये संकर शब्द हो गया। अब यहाँ पर देख लीजिए संकर शब्दों के कुछ और उदाहरण क्या हैं कि बम अंग्रेजी है और वर्षा हिंदी है, बम वर्षा संकर शब्द। रेल अंग्रेजी, गाड़ी हिंदी, रेलगाड़ी। ऐसे ही अश्रु और गैस, अश्रु शुद्ध हिंदी है और गैस अंग्रेजी हो गया। बस अंग्रेजी और अड्डा देसी है। तो इस तरीके से जब भिन्न भिन्न भाषाओं के भिन्न भिन्न अर्थ वाले दो शब्दों को एक साथ जोड़ा जाता है और उनका एक विशिष्ट अर्थ निकाला जाता है, उसको संकर शब्दों के रूप में हम लोग समझते हैं। आगे बढ़ते हैं, वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है। यहां पर जो पूछ रहा है कि इस वाक्य में कौन सा अव्यय है, सीधा सा प्रश्न है और मुझे लगता है कि इसका कारण भी आपको पता होगा, क्योंकि इस वाक्य को पूर्ण करने के लिए वह लाचार इसलिए है क्योंकि वह अंधा है। तो यहाँ कारण स्पष्ट कर रहा है। जैसे ही कारण स्पष्ट कर रहा है, किसी भी वाक्य में जब कारण बताया जाए, कार्य का जो संबंध है वो कारण से स्थापित किया जाए और कारण स्पष्ट हो तो उसका आंसर कारणवाचक होगा। अब थोड़ा सा हम लोग अव्यय के बारे में समझ लें, यानी क्रिया विशेषण के बारे में हम लोग समझ लें। तो क्रिया विशेषण को तीन तरीके से हम समझते हैं या तीन प्रकार से हम लोग इसको समझते हैं कि प्रयोग के आधार पर कौन-कौन से हैं। तो साधारण, संयोजक, अनुबद्ध रूप के अनुसार मूल क्रिया विशेषण, यौगिक क्रिया विशेषण और स्थानीय क्रिया विशेषण। ये किसके रूप के अनुसार और अर्थ के आधार पर हम देखते हैं तो नौ तरीके, नौ प्रकार के क्रिया विशेषण हैं। परिमाणवाचक, रीतिवाचक, कालवाचक, स्थानवाचक, गुणवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, निषेधवाचक और कारणवाचक। अब थोड़ा सा यहाँ कारणवाचक क्रिया विशेषण की चर्चा अनिवार्य हो गई है। तो क्रिया कारणवाचक के बारे में हम लोगों ने जैसा कि बात किया था कि क्रिया के संदर्भ में या क्रिया के होने का जो परिणाम है उस परिणाम का कारण यदि बताया जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, क्रिया के होने या करने का कारण यदि स्पष्ट हो या कारण बताया जाए तो उसको हम लोग कारणवाचक क्रिया विशेषण समझते हैं। और इसको हम पहचानते कैसे हैं, तो क्योंकि उद्देश्य से, अतः, कारण के मारे, अतएव, इसलिए, चूंकि, किस लिए, क्यों, काहे को, तो ये जो शब्द हैं इन शब्दों को लगा करके जब सब वाक्य बनाए जाते हैं तो स्पष्ट रूप से ये अपनी पहचान बता देते हैं कि ये कारणवाचक क्रिया विशेषण है। ठीक है, कारणवाचक अव्यय के रूप में हम लोग इसको समझते हैं। आगे हम लोग बढ़ेंगे। अरविंद का पर्यायवाची शब्द बताइए। अरविंद का जो पर्यायवाची शब्द है वो कमल होगा। सही उत्तर आप लोगों का भी होना चाहिए। और इसी के साथ कुछ अन्य पर्यायवाची हम लोग देख ले। कमल का, कमर का, कबूतर का, कपड़ा का, ये पर्यायवाची शब्द हैं। देखिए बात यह है कि आपकी जो कक्षा है वो संपूर्ण व्याख्या यदि ना भी हो पाए तो आपके पास इतना मटेरियल होता है कि आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख लें ताकि शब्द भंडार आपका पर्याप्त रहे। इसीलिए हम थोड़ा सा किनारे हो जाते हैं। और पीपीटी की भी साइज कुछ इस तरीके की होती है कि आपको स्पष्टतः आपको जो चाहिए वो आपको मिल जाए। जहां क्लिष्ट चीजें रहती हैं वहां हम लोग चर्चा कर लेते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। सुसुप्ति का विलोम होगा निषेध, समष्टि, सुमति या जागृति। तो सुसुप्ति का अर्थ यदि हम लोग ध्यान से देखें तो सोया हुआ होता है, या इसका जो संदर्भ है वो सोना के चक्कर में, यानी सुसुप्तावस्था या सुप्तावस्था या सो, सोने का ही क्रम है इसका जो संदर्भ है। तो सोना का उल्टा क्या होगा? जागना होगा। अब सुसुप्ति का जो श्रेणी है, सुसुप्ति की जो कोटि है, उस संदर्भ में हम लोग देखेंगे तो सही आंसर हमारा डी आएगा, जागृति। कुछ अन्य विलोम शब्दों को हम लोग देख लें, ऐसे ये विलोम शब्द हैं। इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहां शब्द युग्म दिए हैं और इसका अर्थ पूछ रहा है, सकल और शकल का अर्थ क्या है। निश्चित रूप से सकल और सकल का अर्थ क्या है, तो अब एक चौपाई है, बाबा तुलसीदास जी ने लिखा है कि सकल पदार्थ यही जग माहे, आ कर्महीन नर पावत नहीं। तुलसी बाबा ने यह लिखा है, हम नहीं कर रहे, रामचरितमानस में है। तो सकल पदार्थ यानी संपूर्ण पदार्थ कहाँ है? इसी जग में है। हमने शकल नहीं कहा, ध्यान दीजिएगा। ध्वन्यार्थक यदि आप करने में सफल हैं, ध्वनियों में अंतर करने में आप सफल हैं, तो आप समझ जाएंगे सकल और शकल। तो सकल पदार्थ यही जग माही, तो सकल का जो सीधा सा अर्थ हुआ वो किसमें हुआ? संपूर्णता में। तो अब यहाँ पर हम लोग संपूर्ण ढूंढ लें कि संपूर्ण कहाँ है, क्योंकि पहले सकल का अर्थ क्या होगा? संपूर्ण होगा। और ये किसमें मिल रहा है? केवल सी में ये ऑप्शन है, तो जो दूसरा वाला शकल है उसका अंश अर्थ क्या हो जाएगा? अंश हो जाएगा। अतः ऑप्शन सी हम लोगों का सही है। इसी के साथ कुछ और चीज़ों को हम लोग देख लें, जैसे अनल का आग, अनिल का हवा या वायु, ऐसे ही उपकार का भलाई या भला करना, अपकार का बुराई या बुरा करना, अन्न का अनाज, अन्य का दूसरा, अणु का कण, अणु का पश्चात। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इन मूक का अनेकार्थक शब्द कौन सा नहीं है? गूंगा, शांत, चुप या विवश। अब देखिए, गूंगा हो सकता है चुप, विवश, लेकिन शांत जो है मूक का अनेकार्थक शब्द नहीं है। अतः ऑप्शन सी हमारा सही होगा। और मूक के अनेकार्थक शब्दों में चुप, विवश, गूंगा, अवाकू, शांत, इसका अनेकार्थक शब्द नहीं है, जैसा कि हम लोग बात किए थे। कुछ अन्य अनेकार्थक शब्दों को हम लोग देख लें, जैसे अंक का भाग्य, गिनती के अंक, नाटक के अंक, चिन्ह संख्या या अंक का अर्थ गोद भी होता है। और एक शब्द है यहाँ अंकुर, इसके अनेक शब्द या अनेक अर्थ में इनका प्रयोग होता है। अनेक अर्थ होते हैं, कोपल, नोक, सूजन या रोमा। ऐसे ही अंत का मरण, अवसान या सीमा, अंबर का आकाश, अमृत और वस्त्र की बात होती है। आगे हम लोग बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्य काल है? यह काल पूछ रहा है, किसमें भविष्य काल है। जैसे मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, जैसा कि हम लोग जानते हैं। मैं पुस्तक पढ़ने वाला था तो ये तो खत्म हो गया। मैं आपका आभारी हूं, ये भी खत्म हो गया। मैंने एक पेड़ काट लिया, ये भी भूतकाल। यानी कि उत्तर हमारा क्या सही होगा? उत्तर ए सही होगा। और भविष्यत काल के दो भेद होते हैं, एक तो सामान्य भविष्य होता है और दूसरा संभाव्य भविष्य काल काल होता है। सामान्य भविष्य काल क्या कहता है, इसकी जो परिभाषा है वो यह है कि क्रिया के जिस रूप से कार्य के भविष्य में संपन्न होने या संपादित होने का बोध हो उसे सामान्य भविष्य काल के रूप में समझते हैं। लेकिन यदि किसी क्रिया के भविष्य में होने की संभावना हो तो वहां हम लोग उसको संभाव्य भविष्य काल के रूप में समझते हैं। जैसे शायद वह आए, कदाचित संध्या तक पानी बरसे या कदाचित संध्या तक पानी पड़े, या परीक्षा में शायद मुझे अंक, अच्छे अंक प्राप्त हो, ये संभाव्य भविष्य काल हो जाएंगे और ये सामान्य भविष्य हो जाएगा। कैसे श्याम पत्र लिखेगा, बच्चे कैरम बोर्ड खेलेंगे या हम घूमने जाएंगे। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे। मुख्य अतिथि के सम्मान में, यहाँ के सम्मान में रेखांकित शब्द है और कह रहा है कि यह सम्मेलन किया गया। इस वाक्य में रेखांकित शब्द का कारक बताएं, कौन सा कारक है। तो जैसे ही सम्मान की बात आती है या अधिकार की बात आती है तो हम वहां पर कौन से कारक को समझते हैं, अधिकरण कारक की बात करते हैं। तो उत्तर हमारा ए सही होना चाहिए। और अधिकरण कारक का जो विभक्ति चिन्ह है वो क्या है, में, पर, ऊपर, ये हमारा इसका क्या है, विभक्ति चिन्ह है। कुछ उदाहरण है अधिकरण कारक के। मछली पानी में रहती है, महल में दीपक जल रहा है, मुझमें बहुत कम शक्ति है। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे। आचार्यों ने कहा है कि अहिंसा ही परम धर्म है। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि संरचना के आधार पर भेद बताएं, वाक्य का भेद बताएं, वो कौन सा वाक्य है, सरल वाक्य है या उपवाक्य है, संयुक्त वाक्य है या मिश्र वाक्य है। तो सरल वाक्य तो हो नहीं सकता क्योंकि इसमें दो वाक्य हमको समझ में आ रहे हैं। पहला यह है कि आचार्यों ने कहा है, एक तो यहाँ पर बात आ गई। दूसरा क्या है कि अहिंसा ही परम धर्म है, एक दूसरा वाक्य। अब बात आती है कि जैसे ही हम इन दोनों को देखते हैं तो यह पता चलता है कि की के द्वारा ये दोनों वाक्य एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, यानी योजक या संयोजक की है। अब इसमें एक चीज ये देखना है कि क्या दोनों वाक्य अपना अलग अलग महत्व रखते हैं या एक वाक्य प्रधान वाक्य है और दूसरा उस पर आश्रित है। यदि दोनों वाक्य अपना अलग अलग महत्व रखेंगे तो हम उसको किस रूप में समझेंगे? अब थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ जो बात आती है कि एक प्रधान वाक्य है और दूसरा उस पर आश्रित उपवाक्य है, तो वह मिश्र वाक्य की, मिश्र वाक्य के लक्षण हैं। और यही मिश्र वाक्य के लक्षण यहाँ पर भी उपस्थित हो रहे हैं, क्योंकि आचार्यों ने कहा है यह प्रधान वाक्य है और क्या कहा है तो एक पीछे से उपवाक्य आ रहा है, वो आश्रित है क्योंकि आचार्यों के द्वारा कहा गया ये अहिंसा ही परम धर्म है। अब थोड़ा सा और कुछ उदाहरण हम लोग देख लें वाक्य परिवर्तन का। जब किसी वाक्य वाक्य परिवर्तन क्या होता है पहले इसको समझ लिया जाए। जब किसी वाक्य को बिना अर्थ परिवर्तित किए, अर्थ में कोई परिवर्तन न हो और वाक्य परिवर्तन हो जाए या बिना अर्थ बदले दूसरे प्रकार के वाक्य में परिवर्तन करने की जो प्रक्रिया होती है वो वाक्य परिवर्तन होता है। जैसे एक वाक्य हम लोग देखेंगे यहाँ कि राम ने छपने के लिए निबंध लिखा, यह सरल वाक्य हो गया सीधा सीधा। अब इसी को जो मिश्र वाक्य में हम लोग लिखेंगे, राम ने जो पत्र लिखा, तो यहाँ एक वाक्य है, यह प्रधान है। राम ने जो पत्र लिखा वह छपने के लिए लिखा। अब छपन, ये जो दूसरा वाक्य है वो इस पर आश्रित है, क्योंकि यदि राम पत्र ही नहीं लिखेगा तो छपेगा कहाँ से। तो यहाँ जो राम ने पत्र लिखा ये प्रधान वाक्य और इस पर ये आश्रित वाक्य है। लेकिन संयुक्त वाक्य क्या है कि दोनों वाक्यों का स्वतंत्र अस्तित्व है और दोनों संयोजक के द्वारा जुड़े होते हैं। जैसे राम ने एक निबंध लिखा, एक वाक्य, इसका अपना महत्व है और वह छपने के लिए था, तो और संयोजक के साथ ये यदि इसको हटा दें तो वह छपने के लिए था, यह संयुक्त वाक्य हो गया। ऐसे ही आगे हम लोग बढ़ते हैं। दूसरा, प्रातःकाल पक्षी चहचहाते हैं, ये सरल वाक्य हो गया। संयुक्त वाक्य क्या हुआ कि प्रातःकाल हुआ और पक्षी चहचहाने लगे। इसी को मिश्र वाक्य में जब हम बदलेंगे तो क्या होगा कि जब जब प्रातःकाल हुआ तब पक्षी चहचहाने लगे, यानी कि इस इनका चहचहाना किस पर निर्भर करता है? प्रातःकाल पर। यानी कि ये पहला वाक्य जो है यह प्रधान होगा और दूसरा इस पर आश्रित होगा, तो मिश्र मिश्रित वाक्य हो जाएगा। और दोनों वाक्य स्वतंत्र हों, दोनों का अपना महत्व हो और दोनों संयोजक के माध्यम से जुड़े हों तो वो संयुक्त वाक्य हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं। जब पानी बरसता है कौन सा वाक्य? अब देखिए यहां यह नहीं पूछ रहा है कि मिश्र वाक्य है कि संयुक्त वाक्य, यह पूछ रहा है कि ये जो वाक्य है यह कौन सा है, संज्ञा उपवाक्य है, विशेषण उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य और क्रिया उपवाक्य। तो इसके उत्तर को यदि आप इसका उत्तर दे रहे हैं, स्वागत है आपका, अभिनंदन है आपका, लेकिन हम चाहेंगे कि इसके उत्तर से पहले हम लोग इसके प्रकृति को समझें, इसकी व्याख्या को देखें। जैसे क्या है कि <clears throat> जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं, यानी कि जब पानी बरसता है तो ये क्या हुआ, क्रिया की विशेषता बता रहा है, इसको हम लोग क्रिया विशेषण उपवाक्य बोलेंगे। अब थोड़ा सा क्रिया विशेषण उपवाक्य को हम लोग समझ लें कि क्रिया विशेषण उपवाक्य क्या है। तो शब्दों का वह समूह जो अपना विशेष उद्देश्य एवं विधेय रखता हो उसे क्रिया और क्रिया विशेषण का कार्य करता हो उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य हम लोग समझेंगे। थोड़ा सा क्रिया विशेषण, अरे क्रिया विशेषण समझेंगे। अब क्रिया विशेषण उपवाक्य की यदि बात हम करें तो जो उपवाक्य, जो भी उपवाक्य हो क्रिया विशेषण की तरह व्यवहार करता हो उसे क्रिया विशेषण उपवाक्य हम लोग कहेंगे। या ये क्रिया विशेषण उपवाक्य की परिभाषा हो गई कि कोई भी ऐसा उपवाक्य जो क्रिया विशेषण की तरह व्यवहार करे या व्यवहृत हो या उसका प्रयोग किया जाए वो क्रिया विशेषण उपवाक्य कहलाएगा। तो अब क्रिया विशेषण को समझना अनिवार्य हो गया। पुनः वापस हम लोग चलते हैं कि क्रिया विशेषण क्या कहलाता है। शब्दों का वह समूह जो अपना विशेष उद्देश्य एवं विधेय रखता हो और साथ ही साथ क्रिया विशेषण का कार्य करता हो, क्रिया विशेषण कहलाएगा। ठीक, इसकी पहचान कैसे करेंगे हम लोग? तो इसमें प्रायः जब, जहां, जिधर, ज्यों, यद्यपि का प्रयोग उपवाक्य से पहले ही होता है। यानी अब यहाँ पर पानी बरसता है, ये एक उपवाक्य हो गया या इसको वाक्यांश कहिए, लेकिन इस वाक्य से पहले ही जब का प्रयोग हुआ तो ये इसकी पहचान है। पहचान क्या है कि जब, जहां, जिधर, ज्यों, यद्यपि का प्रयोग उपवाक्य से पहले होता है और इसके द्वारा परिलक्षित क्या होता है तो समय, कारण, स्थान, काल, मात्रा, फल, अवस्था, समानता आदि का बोध होता है, ये परिलक्षित होते हैं। जैसे जब पानी बरसते हैं तब फूल उगता है, जब तुम बाजार पहुंचे तब मैं घर आया। यदि उत्तर नहीं आता तो बोलने की आवश्यकता नहीं है। ये क्या है, इसको हम लोग क्रिया विशेषण उपवाक्य के रूप में समझेंगे। अब हमारा जो उत्तर होगा वो उत्तर, पुनः वापस हम लोग इस पीपीटी पर आते हैं, तो उत्तर जो हमारा होगा वो क्या होगा, उत्तर सी होगा, क्रिया विशेषण उपवाक्य। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे। क्रिया विशेषण के भेद के बारे में भी हम लोग जान लें। पांच भेद होते हैं, काल सूचक, स्थान सूचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक और हेतुवाचक। हेतु सूचक। आगे हम लोग चलते हैं। ढिढोरा पीटना मुहावरे का अर्थ है, बिल्कुल आसान है। ढिढोरा पीटना मुहावरे का अर्थ प्रचार करना है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ अन्य मुहावरों को भी हम लोग देखेंगे इसके अर्थों के साथ। इधर मुहावरे हो गए और ये अर्थ हो गए, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। हम पढ़ते हैं, इस वाक्य को सामान्य भूतकाल में कहेंगे। हम पढ़ते हैं एक वाक्य है, वर्तमान काल में क्रिया हो रही है, या इसको ये जो वाक्य है हम पढ़ते हैं, इसको सामान्य भूतकाल में क्या कहेंगे? ये वर्तमान हो गया, सामान्य भूतकाल में क्या कहेंगे? हम पढ़ा, हम पढ़ेंगे, या हम पढ़े, या हमने पढ़ा।
हम पढ़ेंगे, भविष्यत काल की बात हो जाएगी, हम पढ़ा अशुद्ध है, हम पढ़े, इसमें और इसमें हमको शुद्ध चुनना है और सामान्य भूतकाल में चुनना है एक वाक्य। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह डी होगा कि हमने पढ़ा, हम पढ़ते हैं, इस वाक्य का जो सामान्य भूतकाल होगा वह हमने पढ़ा होगा। सही उत्तर डी। ऐसे ही मैंने गाना गाया, सीता गई, मनोज घर गया, वह स्कूल गया, श्याम ने पत्र लिखा, ये इसको हम लोग किसमें समझेंगे? सामान्य भूतकाल के ये कुछ उदाहरण है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। जो ईश्वर को मानता हो उसे क्या कहते हैं? ईश्वर को मानने वाले को आस्तिक कहते हैं निश्चित रूप से। उत्तर सी सही है हमारा, यानी कि अब ईश्वर को मानता हो तो अब यहाँ पर एक वाक्यांश दिया है और वाक्यांशों के लिए एक शब्द की मांग हो रही है, तो थोड़ा सा हम चाहेंगे कि वाक्यांशों के लिए एक शब्द को एक नज़र देख लिया जाए। जैसे कुछ प्रमुख अन्य तथ्य हैं या अन्य उदाहरण है जिसको आप नोट कर सकते हैं, इसको आप देख सकते हैं। थोड़ा सा वीडियो को रोक करके आप इसको जहां आपको लगे, जहां आवश्यकता आपको लगे, वीडियो रोक करके आप उन चीज़ों को नोट कर लीजिए। ठीक, आगे हम लोग बढ़ते हैं। चिरंतन का सही विपरीतार्थक शब्द चुनिए। चिरंतन, चिरं, चिरंतन का नश्वर, अनश्वर, नाश या अंत क्या होगा? तो चिरंतन जो होता है यानी कि जो स्थायी रहे, यानी जिसका नाश न हो, तो उसको नश्वर, अनश्वर भी आप बोल सकते हैं, नश्वर भी बोल सकते हैं। जिसका नाश न हो वह नश्वर, अनश्वर भी हो सकता है। तो अनश्वर और चिरंतन कदाचित समानार्थी हो सकते हैं। तो चिरंतन जो होता है कि जो हमेशा विद्यमान हो, जिसका क्षय न होता हो, जिसमें मतलब नाश की जो प्रवृत्ति है या परिवर्तन की जो प्रवृत्ति है वो चिरंतन में नहीं होती, वह स्थायी होता है। अनश्वर में क्या होता है, अब अनश्वर भी अपरिवर्तित रहता है। परिवर्तन तो संसार का नियम है ना। अभी जैसे हम लोग यहाँ पढ़ रहे हैं, हम जो बोल रहे हैं, लगातार हमारी वाणी में परिवर्तन होता जा रहा है। तो क्या है ये, इसको क्षय कहेंगे या परिवर्तन कहेंगे? समय लगातार आगे बढ़ रहा है। लेकिन चिरंतन का मतलब यह होता है कि वह स्थायी होता है और उसमें परिवर्तन की कोई गुंजाइश, वह अपने स्वरूप में स्थिर रहता है, वह स्थित रहता है। तो इसका जब हम विपरीतार्थक चुनते हैं तो इसका सही उत्तर हमको मिलता है नश्वर के रूप में ए। आगे हम लोग बढ़ेंगे। यात्रियों के समूह को कहते हैं, यात्रियों के समूह को क्या कहते हैं? निश्चित रूप से इसका उत्तर आपके पास होगा, यात्रियों के समूह को हम लोग काफिला के रूप में समझते हैं। और कुछ अन्य वाक्यांश हैं जिनके कि एक शब्द का प्रयोग हम लोग करते हैं, जैसे जो आगे की बात सोचता हो उसे अग्रसोची के रूप में हम लोग समझते हैं, जो भविष्य की बात सोचता है उसे भविष्य चेता की बात करते हैं, जो आदर के योग्य हो उसे आदरणीय कहते हैं, जो आलोचना के योग्य हो उसे आलोच्य कहते हैं। ऐसे ही कई वाक्यांश हैं जिनके की एक शब्द वहां पर लिखे गए हैं, ठीक है। जहां आपको लगे कि नहीं ये पॉइंट मेरे पास होना चाहिए, उसको आप चाहे नोट कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि आप लोग भी टेक से भी हैं और आपको क्या अनिवार्य है, क्या आवश्यक है, इसको आप अपने पास रख सकते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। जिसे किसी बात को जानने की इच्छा हो उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग जिज्ञासु कहते हैं। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है। इसी तरीके से कुछ अन्य वाक्यांशों के भी एक शब्द हैं, जैसे जो एक ही माता के उदर से उत्पन्न हो उसे सहोदर कहते हैं, जो कठिनता से और देर से पचे उसे गरिष्ठ कहते हैं, जो कठिनता से जाना जा सके उसे दुर्ज्ञेय कहते हैं। ऐसे ही अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, कौन सा वाक्य शुद्ध है? राम ने कहानी सुनेगा, क्या यह शुद्ध है? राम ने कहानी सुनता है, यह शुद्ध है। राम ने कहानी सुनता था, यह शुद्ध है। लेकिन राम ने कहानी सुनी है, ये शुद्ध वाक्य होना चाहिए। अब देख लेते हैं हम लोग इसका उत्तर देख लेते हैं। राम ने कहानी सुनी है, यह शुद्ध वाक्य है। कुछ अशुद्ध और शुद्ध वाक्यों के उदाहरण ऐसे हैं कि इतने में हल्की सी हवा का झोंका आया, यह अशुद्ध वाक्य है, तो इसका शुद्ध रूप क्या होगा? इतने में हवा का हल्का झोंका आया। ऐसे ही कुछ और उदाहरण है, जैसे कि समाज के भिखारियों से कृपा करनी चाहिए। अब बात यह आती है कि या तो यहां पर यह हो कि समाज को भिखारियों पर कृपा करनी चाहिए, एक बात तो यह हो गई, लेकिन यदि इसमें इसके अर्थ में परिवर्तन नहीं करना है, अब यहां पर जो बात लिखी गई है कि समाज के भिखारियों पर कृपा करनी चाहिए, यह सलाह है जो आपको दी जा रही है, हमको यह व्यक्तिगत सलाह दी जा रही है कि समाज के भिखारियों पर कृपा करनी चाहिए, लेकिन यदि के की जगह को हो जाए तो यह हो जाएगा कि समाज को, इस पूरे समाज को, इस समाज में रहने वाले भिखारियों पर कृपा करनी चाहिए या उनकी चिंता करनी चाहिए, ऐसे चूंकि बदलते हैं अर्थ, तो यहाँ पर भिखारियों से की जगह क्या हो जाएगा? पर हो जाएगा, भिखारियों पर कृपा करनी चाहिए। ऐसे ही अशुद्ध वाक्य अच्छे कार्य में अनेकों संकट आते हैं। अनेक जब यहाँ पर हो ही गया तो अनेक तो अपने आप में ही बहुवचन का पर्याय है ना। अनेक शब्द, अनेक जो एक शब्द है ये क्या करता है? ये बहुवचन को प्रेषित करता है। हम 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 पर, हम तक या आप तक जो ये चीजें पहुंचती हैं ये किस रूप में आती हैं? बहुवचन के रूप में आती हैं। तो अनेक का अनेकों करना, तो ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा सुसंगत नहीं है, यह तर्कसंगत नहीं है, अतः यहाँ पर अनेक संकट ही होगा। इस तरह से 25 प्रश्नों की यह श्रृंखला हम लोगों की समाप्त होती है। फिर हम लोग मिलेंगे अगली कक्षा में, तब तक के लिए।